आम आदमी पार्टी ने अपने चाणक्य माने जाने वाले डॉक्टर संदीप पाठक को अपना राष्ट्रीय महामंत्री संगठन यानी कि नेशनल जनरल सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजेशन बनाया है। अ, संदीप पाठक के बारे में दो बातें कही जाती है। एक तो बहुत कम उम्र है, आमतौर पर जो चाणक्य लोग कहे जाते हैं उनकी उम्र बहुत ज़्यादा हो जाती है, लेकिन हमारे साथ डॉक्टर संदीप पाठक हैं, तिरालीस साल की कुल इनकी उम्र है और इसमें ही इन्होंने जो है एक चाणक्य का जो टैग है वो हासिल कर लिया। और दूसरा, ये कैमरे पर आमतौर पे नहीं आते हैं, कैमरे के सामने या इंटरव्यू देना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन आज जो है कैमरे के सामने आए हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank
पहले तो ये कि आप आईआईटी में प्रोफेसर थे, तो फिजिक्स से प्रोफेसर थे आप, तो ये फिजिक्स से आप राजनीति में कहाँ आप आ गए?
right.
मतलब अगर पॉलिटिकल साइंस भी आप पढ़ा रहे होते या कुछ और भी होता तो समझ सकते थे। फिजिक्स से ये सीधा आप राजनीति में आए और पंजाब में आम आदमी पार्टी के लिए आपने संगठन निर्माण का काम किया, गुजरात में किया। थोड़ा पहले पब्लिक ये जरूर समझना चाहिए कि क्या लिंक है।
लिंक लिंक बड़ा सिंपल है। बचपन से ही मैं कुछ देश के लिए करना चाहता था।
हाँ।
तो एक साधारण परिवार में जब आप पैदा होते हो तो घर वाले आपको डॉक्टर, इंजीनियर, साइंटिस्ट ही बनाना चाहते हैं।
हम्म।
उस रास्ते पे निकल पड़े। मिडिल क्लास परिवार से थे, पढ़ाई के अलावा कोई और चारा भी नहीं था, पढ़ाई अच्छी भी लगती थी।
हम्म।
करते गए करते गए, भगवान ने एक मुकाम तक ले गया। बट मेरे दिल में शुरू से ये था कि मुझे एक लॉन्ग टर्म और सस्टेनेबल चेंज लाना है इस देश में, और अगर मैं कुछ कंट्रीब्यूट कर सकूं तो मैं बड़ा सौभाग्यशाली रहूंगा।
हम्म।
तो दिल में कहीं ना कहीं तो था, ये तय नहीं था कि कब और कैसे ये जर्नी और कहाँ शुरू होगी।
हम्म। हम्म।
फिर, आ, फिर एक परिस्थिति ऐसे आई कि आम आदमी पार्टी बनी। तब दूर से देखते हुए अच्छा लगा कि यार ये तो वही राजनीति है जो हम अपने दिमाग पे रखते हैं, जो हम चाहते हैं, जैसा देश बनाना चाहते हैं।
हम्म।
तो फिर शुरू हो गई जर्नी, बस इधर आ गए, इधर करते करते। और रहा सवाल, मुझे लगता है अगर आप साइंस पढ़े हो तो बड़ा आसान हो जाता है सारी चीज़ें।
हम्म। हालांकि जो सवाल मैं आपसे पूछ रहा हूँ यही तो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी के बारे में कह सकते हैं कि पहले उन्होंने इंजीनियरिंग करी, उसके बाद वो आईआरएस ऑफिसर बन गए और आखिरी में वो राजनीति में आके इस समय मुख्यमंत्री हैं, पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक हैं और उनकी पार्टी अब जो है नेशनल पार्टी का दर्जा हासिल करने जा रही है। तो पहला सवाल मेरा यही है कि एक राष्ट्रीय पार्टी के तौर पर अब जब आप आगे बढ़ेंगे और राष्ट्रीय महामंत्री संगठन का आपको काम मिला है, तो काम किस तरह से आगे बढ़ेगा? क्योंकि अभी बेशक हम ये कह लें आम आदमी पार्टी राष्ट्रीय पार्टी बन रही है, पर प्रैक्टिकली यही है कि दो जगह ये पार्टी एक अच्छा वजूद अपना रखती है कि सरकार में है, दिल्ली और पंजाब, लेकिन बाकी दो जगहों पर यह दिख रहा है कि ठीक है चुनाव लड़ा है, कुछ कुछ अपने जो है जड़ें फैलाने की कोशिश कर रही है।
आप सही कह रहे हो, अभी तक हमने जहाँ जहाँ पर जड़ें फैलाई है वहाँ पे जड़ें लगी है, बाकी आने वाले समय में बाकी की जगह पे भी एक्सपेंड करेंगे। ये पॉइंट वो नहीं है आप जो पूछ रहे हो।
बड़ा सवाल ये है कि जहां पे भी आम आदमी पार्टी जा रही है वहां पर जनता इतना प्यार क्यों कर रही है इस पार्टी को? वो इसलिए क्योंकि केजरीवाल जी जिस तरीके की राजनीति लेकर आए हैं वो सीधे सीधे जनता के जीवन को प्रभावित करती है, उनको सुखमय बनाती है। तो जनता को ये बहुत पसंद आ रहा है, ये कंस्ट्रक्टिव और पॉजिटिव राजनीति। तो हम जहां पे भी जाएंगे वहां जनता पसंद करेगी और कर रही है। आज भले ही हमारा संगठन चुनाव हमने अभी तक लिमिटेड जगह पे लड़ा है, पर उन स्टेट्स में भी जहां पे हम अभी तक चुनाव नहीं लड़े हैं, आप जाकर पूछेंगे तो आपको बहुत सारे लोग ऐसे मिलेंगे जो इस राजनीति को सब्सक्राइब करते हैं, पसंद करते हैं। तो अभी मेरा काम, पार्टी का काम है उन सारी एनर्जीज को जो सब तरफ फैला हुआ है उसको चैनलाइज करना और इस कंस्ट्रक्टिव राजनीति को एक एक घर तक पहुंचाना। एक बार आप ये कर गए, बाकी सारी चीजें सेकेंडरी है।
ठीक है। अगले साल बहुत से राज्यों में चुनाव है, राजस्थान है, मध्य प्रदेश है और आपका अपना जहां से आप आते हैं छत्तीसगढ़, वहां पर भी है, कर्नाटक भी है। तो अभी पार्टी कहाँ फोकस करने की सोच रही है या फिर सारे ही चुनाव जो है अब लड़ने की सोच रही है, क्योंकि एक राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा हासिल हो रहा है?
निश्चित रूप से अभी किस स्टेट को लड़ेंगे और किसको पहले लड़ेंगे, किसको बाद में लड़ेंगे, इस पे पार्टी लगातार डिस्कशन कर रही है। आने वाले समय पे इस पे और डिस्कशन होगा और फिर एक स्ट्रैटेजी के तहत आ, हम आगे आएंगे कि इसको पहले लड़ेंगे, इसको बाद में लड़ेंगे या फिर एक साथ लड़ेंगे। That party will decide very soon.
लेकिन आइडियोलॉजी के स्तर पर या दुश्मन अगर किसी को हम देखते हैं या विरोधी देखते हैं तो किस पार्टी को आप जो है अपने करीब पाते हैं और किसको जो है आप मानते हैं कि हमें इस पार्टी से जो है लड़ना है? क्योंकि दो राष्ट्रीय पार्टी प्रमुखता से इस समय हैं, भले ही आप बीजेपी तो है ही, कांग्रेस भी भले ही आप कितना नकार लीजिए, लेकिन अभी भी कांग्रेस जो है वो ज़्यादातर देश के राज्यों में कांग्रेस है।
देखिए, हमारे लिए कांग्रेस हमारे दुश्मन है या वो विरोधी है या बीजेपी विरोधी है या कोई और, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पंजाब में हम गए थे तो कांग्रेस सरकार में थी, गुजरात में जब हम चुनाव लड़े तो बीजेपी थी, एमसीडी पे लड़े तो बीजेपी थी। तो जहां जहां हम जाएंगे, जनता जहां हमें बुलाएगी हम वहां जाएंगे और जहां हम जाएंगे जो भी पार्टी सामने रहेगी उससे हमारा हम चुनाव लड़ेंगे। पॉइंट बड़ा सिंपल है, आप अगर पॉलिटिकल पार्टीज को विरोधी बना के अगर आप देखोगे तो आप इस देश को आगे नहीं ले जा सकते। आपका जो बेसिक आइडिया है उसको इस पूरे देश में कैसे फैलाना है उसको सोचना है। तो कंस्ट्रक्टिव पॉलिटिक्स, जो पॉजिटिव सकारात्मक पॉलिटिक्स जो केजरीवाल जी लेके आए हैं, टारगेट ये होना चाहिए कि हर घर तक इसको कैसे पहुंचाऊं। उसके बाद चाहे ये इलेक्शन हो, चाहे वो इलेक्शन हो, चाहे पंचायत हो, जिला पंचायत हो, विधानसभा हो, लोकसभा हो, सारे जगह उसके नतीजे आपको दिखने लगेंगे।
ठीक है, एक आखिरी सवाल, एक परिस्थिति ये बनती है कि जब जैसे आप पंजाब में लड़े तो पंजाब में तो आप जीत ही गए, तो वहाँ तो सवाल नहीं उठा, लेकिन जब आप गुजरात में लड़े तो ये दिखाई दिया कि आम आदमी पार्टी ने इतना वोट शेयर ले लिया या इतने वोट ले लिए कि बीजेपी अपनी ऐतिहासिक जीत हासिल कर गई। हालांकि ये दिख रहा है कि अगर आप ना भी होते तो भी चुनाव बीजेपी ने ही जीतना था, और ऐसा हिमाचल में दिखाई दे रहा है कि अगर आप शिद्दत से लड़ गए होते तो शायद आज कांग्रेस की सरकार नहीं होती। तो ये जो आरोप लगते हैं और आगे भी लगेंगे कि आप लड़े और उसकी वजह से जो है बीजेपी की मदद हो गई या कांग्रेस का नुकसान हो गया, इसको कैसे आप लोग जो है काउंटर करेंगे?
देखिए, गुजरात में अगर मान लो अगर हम चुनाव नहीं भी लड़ते तो भी कांग्रेस पार्टी को हारनी ही थी और बीजेपी को जीतनी थी।
हम्म। हाँ, वो तो दिखाई दे रहा था। हाँ। हम्म।
27 साल से कांग्रेस पार्टी हार रही है, हम नहीं थे फिर भी चुनाव लड़े, उसके बाद भी कांग्रेस हार गई।
हम्म। हम्म।
आज हम चुनाव लड़े हैं, हमें 40 लाख लोगों ने वोट दिया है, 13% वोट शेयर आए, कल हम जीतेंगे ये चुनाव, कांग्रेस कल भी हारेगी।
हम्म। हम्म।
तो दूसरे पे जिम्मेदारी मढ़ने के बजाय कि तुम्हारे कारण हम हार गए, तुम्हारे अपना काम उनको करना चाहिए और अपने काम को अगर ठीक करेंगे तो जनता निर्णय लेगी आगे।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
दिल्ली से अपने कैमरा सहयोगी अश्विनी मेहरा के साथ मैं Sharad Sharma, NDTV India.